हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल EXAMINO TECHNICAL पर। आज की इस वीडियो में हम npcil tarapur site पर plant operator shift second के अंदर एडवांस टेस्ट का जो पेपर कंडक्ट हुआ था उसके हम कुछ क्वेश्चन लेके आए हैं। ये आपके पार्ट वन रहेगा, इसके बाद मैं आपके लिए पार्ट टू भी लेके आऊँगा। तो आज के इस एग्जाम एनालिसिस में आप सभी का स्वागत है। जो भी कैंडिडेट चैनल पर पहली बार आए कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको फ्यूचर में भी अपडेट्स मिलती रहे। क्वेश्चन नंबर वन, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? Which of the following material can not be used to make lenses? तो आपके इसका करेक्ट आंसर है मिट्टी यानी सॉइल। इसका उपयोग लेंस बनाने में नहीं किया जा सकता। विशिष्ट चालकता, चालकत्व तथा सेल स्थिरांक में संबंध बताइए। Explain the relationship between specific conductivity and conductivity and cell constant. तो आपके संबंध इस प्रकार हैं। विशिष्ट चालकत्व यानी चालकता के बराबर चालकत्व जी इंटू सेल स्थिरांक जो आपके होता है L upon A. Question number third, sodium hydroxide बनाने की विधि को क्या कहा जाता है? The method of making sodium hydroxide is called what? तो आपके इसका करेक्ट आंसर है कास्टनर केलनर सेल विधि। क्वेश्चन नंबर फोर, दीर्घवृत्त में नाभिलंब जीवा ज्ञात करने का सूत्र। The formula for determining the nucleus origin in a ellipse. आपके इसका करेक्ट आंसर है two B square upon A. Question number five, spring के लिए सत्य है, ट्रू फॉर स्प्रिंग। तो इसके लिए आवर्तकाल का जो सूत्र होता है टी बराबर two pi under root M upon K. Question number six, isolated system के लिए सत्य है, this is true for isolated system. तो इसके लिए डेल्टा क्यू बराबर जीरो होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, आदर्श गैस के लिए सत्य है, ideal are true for gas. Delta H बराबर जीरो एंड डेल्टा वी बराबर जीरो। आदर्श गैस के लिए जो एंथैल्पी में परिवर्तन होता है वो जीरो होता है और आयतन में जो परिवर्तन होता है वो भी जीरो होता है, तो वह गैस आदर्श गैस होती है। क्वेश्चन नंबर एट, एक ए एम यू का मान कितना होता है? What is the value of N A M U? तो आपके एक ए एम यू का मान होता है नौ सौ इकतीस पॉइंट पाँच electron volt.
Question number nine, cos minus सत्रह सौ दस का मान क्या होगा? तो इसका मान होगा आपके ज़ीरो। क्वेश्चन नंबर दस, दो ग्राम विलेय अठारह ग्राम पानी में घुल जाता है तो इसके संबंध में द्रव्यमान प्रतिशत क्या होगा? If two gram of merger enter अठारह gram of water then what will be the mass percentage with respect to it. तो आप इसका मास परसेंट ज्ञात करेंगे तो आपके मास परसेंट आएगा टेन परसेंट। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किसका विद्युत अपघटन नहीं होता है? तो आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गैल्वनाइजेशन में किसकी परत चढ़ाई जाती है? Whose layer is plated in galvanization? तो आपके इसका करेक्ट आंसर है जिंक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हीरे में कौन सा बंध पाया जाता है? Which bond is found in diamond? आपके इसका करेक्ट आंसर है सहसंयोजक बंध यानी covalent bond. Question number fourteen, दूरी बढ़ने पर संधारित्र में आवेश, विभव और धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? What will be the effect on the charge potential and capacitance in the capacitor as the distance increase? तो धारिता घटेगी और आवेश और विभवांतर समान रहेगा। The value of charge and potential will remain same and value of capacitance is decreased. Question number fifteen, जब बर्फ पानी पर तैरती है तो उसका डैश भाग पानी के बाहर रहता है। When ice float on water dash part of it remain outside the water. तो बर्फ का जीरो पॉइंट एक भाग पानी के बाहर रहता है और जीरो पॉइंट नाइन भाग पानी के अंदर रहता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, श्यानता गुणांक की विमा क्या होती है? What is the dimension of viscosity coefficient? तो इसकी विमा होती है M one L minus one T minus one. Question number seventeen, पानी की बूंद आकाश से नीचे गिरने पर गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध कौन सा बल लगेगा? What force will be extracted against gravity when a drop of water falls down from the sky? तो इसमें आपके करेक्ट आंसर है उत्प्लावन बल, अपथ्रस्ट फोर्स। क्वेश्चन नंबर एटीन, अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति निर्भर करती है। The nature of the transverse wave depend. तो आपके इसका करेक्ट आंसर है प्रकीर्णन के कोण और आपतित विकिरण के तरंग दैर्ध्य पर। At the angle of scattering and wavelength of the Incident radiation. Question number 19, पृष्ठ तनाव और पृष्ठ ऊर्जा में क्या संबंध होता है? What is the relationship between patch tension and patch energy? तो आपके इसका करेक्ट आंसर है पृष्ठ ऊर्जा बराबर तनाव into area. Question number 20, N बराबर 3 के लिए कक्षकों की संख्या कितनी होगी? What will be the number of orbital for N बराबर 3? तो आपके इसका करेक्ट आंसर है 9, जिसमें इसमें एस ऑर्बिटल रहेगा 1, पी 3 और डी 5। आज के इस वीडियो में हमने 20 क्वेश्चन शेयर किए हैं। बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चन हैं मैं अगले पार्ट में लेके आऊँगा, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मैथ्स के क्वेश्चन रहेंगे। ये आपके पार्ट 1 है, पार्ट 2 में आपके लिए अलग से लेके आऊँगा। पार्ट 2 के अंदर हम मैथ्स के क्वेश्चन करेंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। जो भी कैंडिडेट चैनल पर पहली बार आए कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank.